नमस्ते, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने चैनल Maji ki rasoi में। आज बनाएंगे बच्चों का मनपसंद, बहुत ही फेवरेट होता है ये Burger, जिसके लिए वो McDonald जाना चाहते हैं। तो आप घर पे ऐसे बना के देंगे तो McDonald जाना भूल जाएंगे। तो चलिए बनाते हैं। तो इसके लिए हमने आलू को बॉईल करके रखा है। ये चार पांच आलू है, तो जितना क्वांटिटी बनाना है उसके हिसाब से आलू लेंगे। और ये प्याज को, दो प्याज को बारीक काट के रखा है। और ये शिमला मिर्च है, इसको भी बारीक बारीक काट के रख लिया है। और ये धनिया पत्ती है और ये मिर्च है, जितना यूज करना होगा उतना करेंगे। अब बॉयल्ड आलू को ऐसे आप ग्रेट कर लें ताकि उसमें गुलठी ना रहे, तो अच्छी तरह से मैश हो जाता है। वैसे हाथ से भी मैश कर सकते हैं, तो इसको अच्छी तरह से इसमें ग्रेट कर लें। अब इसमें जो बारीक कटा हुआ प्याज था वो डाल देंगे, शिमला मिर्च डाल देंगे, हरा धनिया काट के रखा था वो भी डाल देंगे और मिर्च डाल देंगे। अगर बच्चे खा रहे हैं तो मिर्च को स्किप कर सकते हैं। और स्वाद के अनुसार नमक, काली मिर्च पाउडर और ये जीरा और ये गरम मसाला है जो बहुत अच्छा स्वाद देगी। और ये चिली फ्लेक्स है, अगर नहीं है तो चिली पाउडर भी डाल सकते हैं। और इसमें तीन चार बड़े चम्मच से ब्रेड क्रम्स डाल देंगे। ब्रेड क्रम्स आप अगर घर में नहीं है तो नॉर्मल ब्रेड होता है ना, फ्रेश ब्रेड होता है, उसको भी मिक्सी में चला लेंगे तो ये ब्रेड क्रम्स बन जाएगा। अब इसको, इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। तो इसको मिक्स करके इसको आटे की तरह गूंद लेंगे और इसका बहुत ही अच्छा क्रिस्पी हम ये बनाएंगे टिक्की, ताकि Burger में उसको डाल सकें। तो इसको अच्छी तरह हाथ से मैश कर लीजिए ताकि अच्छे से सारी चीज़ें मैश हो जाएं। ये हमने सारे चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके इसको आटे की तरह गूंद के एक साथ रख लीजिए और इस तरह से टिक्की बना लीजिए। थोड़ा-थोड़ा हाथ में आलू का मिश्रण लेकर के उसको गोल बना के और चारों तरफ से दबाते हुए इसको अच्छे से टिक्की बना लेंगे ताकि फटे नहीं। इस तरह से हम सारे मिश्रण का हम टिक्की बना के रख लेंगे। अब एक बाउल में दो से तीन चम्मच कॉर्नफ्लोर, दो चम्मच मैदा और थोड़ा नमक मिक्स कर लेंगे और उसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए उसका एक गाढ़ा सा घोल बना लेंगे। इस तरह से धीरे-धीरे पानी डालते हुए एक अच्छा सा घोल बना के उसमें टिक्की को डिप करेंगे। तो एक गाढ़ा थोड़ा होना चाहिए, एकदम पतला नहीं।
तो हमारा घोल बन के तैयार है और उधर ब्रेड क्रम्स भी है और इधर टिक्की भी बना के रख लिया है। तो एक एक टिक्की लेंगे और उसको इस घोल में डिप करेंगे और फिर ब्रेड क्रम्स में डालेंगे और उसको चारों तरफ से घुमाते हुए, थोड़ा दबाते हुए इसमें ब्रेड क्रम्स में लपेटेंगे इसको अच्छे से, ताकि इसमें अच्छे से वो ब्रेड क्रम्स लग जाए चारों तरफ से। इसी तरह से सारे टिक्की का हम बना लेंगे, ब्रेड क्रम्स में लपेट के इसको रख लेंगे। तो एकदम कुरकुरा टिक्की बनेगा, बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो इस तरह से टिक्की बनाया करें। तो इस तरह से हमने सारे टिक्की को तैयार कर लिया है। अब चलते हैं गैस की तरफ। तो हमने इस कढ़ाई चढ़ा दिया था, उसमें तेल डाल दिया है, वो गर्म हो गया है। अब इसमें हम धीरे धीरे टिक्की डाल देंगे। इसको मीडियम फ्लेम पे दोनों तरफ से ब्राउन करके इसको तल लेंगे। तो इसी तरह की रेसिपी देखने के लिए इस चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें और लाइक करें और शेयर भी करें और कमेंट तो ज़रूर ही करें। ये हमारी टिक्की जो है वो दोनों तरफ से ब्राउन हो गया है, पक गया है, इसको निकाल लेते हैं। ये हमारा Burger ब्रेड है, ये आराम से शॉप में मिल जाता है, तो वहाँ से ले आइए और इसको बीच में से कट कर लेंगे अच्छी तरह से। साफ चाकू से, तेज़ चाकू से इसको कट कीजिए बीच में से, इस तरह से। बहुत ही टेस्टी बनने वाला है। तो ऐसे घर में बना के बच्चों को खिला सकते हैं। फिर इस तरह से बना के खिलाएंगे ना तो बच्चे McDonald जाने की ज़िद नहीं करेंगे। तो घर में ही Burger आप बना सकते हैं। तो हमने तवा गरम कर लिया है, उस पर बटर डाल दिया है। उसको मीडियम फ्लेम पे ये Burger का जो ब्रेड है उसको दोनों तरफ से हल्का सेक लेंगे तो टेस्ट बढ़ जाएगा। बटर में सेक लेंगे ना, थोड़ा सा क्रिस्पी हो जाएगा तो बहुत ही टेस्टी लगेगा। बच्चे को बहुत पसंद आता है Burger खाना। इस तरह से दोनों तरफ से बटर लगा के या दोनों तरफ से सेक लेंगे। ये हमने Burger को सेक लिया है। अब इस पे हम हरा चटनी थोड़ा सा लगा देंगे, जो कि बिल्कुल कम तीखा है बच्चों के हिसाब से।
घर का बना हुआ चटनी है तो इसको हम अच्छे से लगा सकते हैं। और इस पे हम जितनी सब्जियां डाल लें, बच्चे जो नहीं खाते हैं वो भी इस तरह से खाएंगे। तो इस हमारे पास लेटेस्ट तो नहीं है, ये पत्ता गोभी का पत्ता है, इसको भी आप डाल सकते हैं। इसके ऊपर से गरम-गरम टिक्की डाल दीजिए और इस पर कुछ सब्जियां डाल लें, जो खीरा है, टमाटर है, प्याज है, शिमला मिर्च है, और जो सब्जियां बच्चे नहीं खाते हैं उसको आप स्किप कर सकते हैं। इस टमाटर डाल दिया है और इस पर प्याज डाल देंगे और थोड़ा सा इस पर चाट मसाला स्प्रिंकल कर देंगे इस तरह से। अब इसके ऊपर से Burger का दूसरा पीस डाल देंगे। ये बन गया हमारा Burger, है ना टेस्टी।
अब इसे काट के खाना चाहते हैं तो काट के भी खा सकते हैं। Thank you for watching.